इंटरनेट पेनिट्रेशन लगातार बढ़ता जा रहा है, जिसके कारण होम डिलीवरी सर्विसेज की डिमांड लगातार इंक्रीज हो रही है। ऐसे में रेस्टोरेंट और एक यूजर के बीच में बहुत बड़ा गैप होता है होम डिलीवरी सर्विसेज का। बहुत सारी कंपनीज इस गैप को फुलफिल कर रही है, इन्हीं में से एक है DoorDash. इंडिया में जैसे स्विगी और जोमेटो ऑपरेट करते हैं, इसी तरह से DoorDash यूएस में ऑपरेट करता है, बट इनकी वैल्यूएशन में बहुत बड़ा डिफरेंस है। इंडियन स्टार्टअप स्विगी और जोमेटो की वैल्यूएशन जहां थ्री से फोर बिलियन डॉलर के बीच में है, वहीं DoorDash की वैल्यूएशन 55 बिलियन डॉलर के अराउंड है। हेलो गाइस, आज की इस वीडियो में हम DoorDash के बारे में जानेंगे और कैसे DoorDash यूएस मार्केट में डोमिनेट कर रहा है। DoorDash को 2012 में जू, टैंग, फैंग एंड मुरे ने स्टार्ट किया था। चारों फ्रेंड्स स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी के अंदर स्टडी करते थे और चारों के कॉमन इंटरेस्ट थे जो कि था स्मॉल business ओनर्स की हेल्प करना। अपने कॉलेज के दौरान इन्होंने अपने कैंपसेस के अराउंड स्मॉल business ओनर्स को इंटरव्यू किया और ये जानने की कोशिश की कि वो क्या प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं। इन्हीं में से एक इंटरव्यू के दौरान इन्होंने एक स्टोर मैनेजर को इंटरव्यू किया और वो व्यक्ति अपना दुख प्रकट कर रहा था और उन्होंने उसे इन्हें एक बुकलेट शो की जिसके अंदर उन्होंने बताया कि वो ये सभी ऑर्डर्स को फुलफिल नहीं कर सके क्योंकि उनके पास डिलीवरी बॉय की शॉर्टेज थी। तो इन चारों को आइडिया आया क्यों ना टेक्नोलॉजी का यूज करके इन स्मॉल business ओनर्स की हेल्प की जाए। इन्होंने अपने स्टार्टअप की शुरुआत एक प्रोटोटाइप से की जिसका नाम था Palo Alto delivery dot com. Starting में ये ऐसे लॉजिस्टिक स्टार्टअप ऑपरेट करते थे जिसके अंदर ये सामान को एक जगह से लेकर के दूसरी जगह पे डिलीवर करते थे, बट बाद में इन्होंने अपने इस business को नीश स्पेसिफिक कर लिया और अपने आप को ऐसे रेस्टोरेंट एग्रीगेटर कन्वर्ट कर लिया और इन्होंने अपना नेम बदलकर DoorDash कर दिया। बट यही सेम चीज यूएस में उबर ईट्स और ग्रबहब जैसी बड़ी बड़ी कंपनीज कर रही थी। फिर DoorDash ने ऐसा क्या किया कि वो यूएस मार्केट में डोमिनेट कर रही है? आइए जानते हैं DoorDash की इन स्ट्रेटेजीज को। नंबर वन, ऑडियंस सेगमेंटेशन। यह DoorDash की सबसे बड़ी स्ट्रेटेजी थी कि इन्होंने अपनी टारगेट ऑडियंस को सेगमेंटेशन में डिवाइड किया। किसी भी business के लिए यह बहुत ही जरूरी होता है कि वो अपनी टारगेट ऑडियंस को सेगमेंटेशन में डिवाइड करे। अगर आप अपनी टारगेट ऑडियंस को सेगमेंटेशन में डिवाइड करना चाहते हो तो इसके लिए आपके पास बहुत सारे ऑप्शंस होते हैं। आप अपनी टारगेट ऑडियंस को जेंडर, एज, लोकेशन, इंटरेस्ट के अकॉर्डिंग डिवाइड कर सकते हो। ऑडियंस को सेगमेंट में डिवाइड करने के बहुत ही ज़्यादा बेनिफिट्स होते हैं, जैसे कि आप पर्टिकुलर सेगमेंट की नीड्स को समझ सकते हो, उनकी प्रॉब्लम्स के लिए आप स्पेसिफिक सॉल्यूशंस दे सकते हो और आप बहुत अच्छे से मार्केट भी कर सकते हो। DoorDash ने अपनी टारगेट ऑडियंस को दो सेगमेंट के अंदर डिवाइड किया। नंबर वन, यूजर्स, वो लोग जो कि हाई क्वालिटी फूड ऑर्डर करना चाहते हैं और जिसके लिए वो पे भी कर सकते हैं। नंबर सेकंड, वो रेस्टोरेंट्स जिनके पास होम डिलीवरी की सर्विस नहीं है और वो होम डिलीवरी करना चाहते हैं, या फिर वो रेस्टोरेंट्स जो कि अपने business की रीच को बढ़ाना चाहते हैं। तो DoorDash ने अपनी टारगेट ऑडियंस को इन दो सेगमेंट के अंदर डिवाइड किया और इस सेगमेंटेशन का इन्हें ये बेनिफिट मिला कि ये दोनों ऑडियंस को अलग-अलग तरह से मार्केट कर सकते हैं। Number two, advanced value proposition. आपका business कितना सक्सेसफुल होगा ये चीज इस चीज के ऊपर डिपेंड करती है कि आप अपने कस्टमर्स की लाइफ में कितनी वैल्यू ऐड कर रहे हो।
DoorDash ने सिर्फ अपने आप को फूड डिलीवरी तक ही सीमित नहीं रखा, बल्कि कस्टमर्स की लाइफ में और भी ज़्यादा वैल्यू ऐड की। जैसे कि ऐसे यूजर इन्होंने live tracking, AI based food recommendation और easy to see menu option जैसे फीचर्स को उपलब्ध करवाया। और रेस्टोरेंट्स के लिए इन्होंने कस्टमर इनसाइट ऐप लॉन्च किया, जहां पर रेस्टोरेंट ओनर्स ये देख सकते हैं कि किसी पर्टिकुलर लोकेशन पे कौन से फूड की डिमांड है। Number three, fulfil the gap. Market में गैप को आइडेंटिफाई करके उसे इफेक्टिवली फुलफिल करना एक बहुत ही बड़ी स्ट्रेटजी है और इसे हमने ऑलरेडी डिस्कस किया था अपनी बोट की case study में। अगर अभी तक आपने बोट की case study नहीं देखी है तो आप ऊपर आई बटन पे क्लिक करके देख सकते हैं। DoorDash के कंपटीटर्स जहां बड़ी-बड़ी सिटीज़ पे फोकस कर रहे थे, जहां पे कंपटीशन ऑलरेडी बहुत ज़्यादा हाई था, बट DoorDash ने स्मॉल सिटीज़ के ऊपर फोकस किया जहां पर कम कंपटीशन था और अर्निंग की ज़्यादा अपॉर्चुनिटीज़ थी। और धीरे-धीरे करके इन्होंने बहुत सारी सब अर्बन सिटीज़ के अंदर अपनी अच्छी पकड़ बना ली। ऐसे business market में गैप को आइडेंटिफाई करना आपके लिए बहुत ही ज़रूरी होता है और इसके लिए आप कंपटीटर रिसर्च कर सकते हो। कंपटीटर रिसर्च के अंदर आप देखते हो कि आपके कंपटीटर्स क्या कर रहे हैं, अभी करंटली जो लोग उनके यूजर्स हैं वो क्या इश्यूज फेस कर रहे हैं, कौन-कौन से एरिया के अंदर उन्होंने एक्सपेंड किया है। तो वहां से आप ये चीज़ जज कर सकते हो कि क्या प्रोडक्ट्स आपको निकालने चाहिए, कौन सी मार्केट के अंदर आपको एक्सपेंड करना चाहिए। तो इस तरह से आप गैप को आइडेंटिफाई कर सकते हो। Number four, selection and quality over price and speed. Food industry पे मेनली चार चीज़ों पे फोकस किया जाता है और ये है प्राइस, स्पीड, क्वालिटी और सिलेक्शन, कि कौन से पर्टिकुलर एरिया में कौन से फूड को आपको सेल करना चाहिए। उबर ईट्स और बाकी कंपटीटर्स स्पीड पे फोकस कर रहे थे। ये लोग ये प्रॉमिस कर रहे थे कि ये थर्टी मिनट के अंदर डिलीवरी प्रोवाइड करेंगे, जबकि DoorDash ने ऐसा नहीं किया। DoorDash ने कहा कि अगर चाहे फोर्टी मिनट्स लग जाएं बट हम क्वालिटी से कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करेंगे, फूड को सेफली कस्टमर्स के घर पे पहुंचाएंगे। और इन्हीं सब स्ट्रेटेजीज का यूज करके DoorDash ने यूएस में 55% मार्केट शेयर कैप्चर कर लिया। आइए जानते हैं ये कंपनी रिवेन्यू कैसे जनरेट करती है। नंबर वन, कमीशन। अप्रैल 2021 में इन्होंने tiered based commission structure launch किया। इसके अंदर ये डिफरेंट डिफरेंट प्लान्स के अंदर डिफरेंट डिफरेंट कमीशन चार्ज करती है और इसके अंदर डिफरेंट डिफरेंट फीचर्स आपको मिलते हैं। जैसे कि इनका बेसिक प्लान के अंदर 50% कमीशन चार्ज करते हैं और प्रो प्लान के अंदर ये 20% चार्ज करते हैं और प्रीमियम प्लान के अंदर ये 25% कमीशन चार्ज करते हैं। इन सभी के अंदर आपको डिफरेंट डिफरेंट फीचर्स मिलते हैं। Number second, delivery and service fee. ये यूजर से सर्विस और डिलीवरी चार्ज लेते हैं। डिलीवरी चार्ज सिक्स डॉलर से लेकर नाइन डॉलर के बीच में होता है, बट आगे ये कितना पे करते हैं डिलीवरी बॉय को उसका कोई भी एस्टिमेट नहीं है, कोई भी आइडिया नहीं है हमें कि कितना ये आगे पे करते हैं। हो सकता है कि इसके अंदर भी कोई कमीशन वगैरह रखते हो अपनी। और सेकंड, ये सर्विस फी भी चार्ज करते हैं। सर्विस फीस के अंदर ये पेमेंट गेटवे चार्जेस और ऐप की मेंटेनेंस कॉस्ट, इन सभी एक्सपेंसेस को कवर करते हैं। नंबर थ्री, डैश पास। ये एक सब्सक्रिप्शन सर्विस है। अगर आप ये सर्विस लोगे तो आपको डिलीवरी फी में डिस्काउंट मिलेगा और इसके अलावा और भी बहुत सारे डिस्काउंट्स ऑफर्स मिलते रहेंगे। जैसे कि इंडिया के अंदर जोमैटो प्रो और स्विगी प्रो में आपने देखा होगा कि आपको बेनिफिट्स मिलते हैं, ऐसे ही DoorDash के अंदर भी सब्सक्रिप्शन है, उसमें आपको बेनिफिट्स मिलते हैं।
Number four, driver. Driver इनकी एक वाइट लेबल सर्विस है जिसके अंदर आपको फूड ऑर्डरिंग सिस्टम और इनके जो ड्राइवर्स हैं वो आपको मिलते हैं। अगर आप इनके ऐप के ऊपर अपने आप को रजिस्टर नहीं करना चाहते और आप चाहते हो कि आपका खुद का एक डिलीवरी सिस्टम हो, आपके पास डिलीवरी बॉयज़ आपको दिए जाएँ, तो आप इनकी ये वाली सर्विस ले सकते हो। इसके अंदर आपको इन्हीं के जो है डिलीवरी बॉयज़ होंगे वो आपके रेस्टोरेंट से फूड को लेंगे और कस्टमर के घर डिलीवर कर देंगे। तो ये सर्विस ये प्रोवाइड करती है। इसके अंदर ये कितना चार्जेस लेते हैं ये कोई भी फिक्स नहीं होता, ये रेस्टोरेंट टू रेस्टोरेंट डिपेंड करता है। तो गाइस आज की case study के लिए इतना ही, मिलेंगे आपको एक नई case study के साथ।